Everyone, this is your maths period. Today we will do test your skill of chapter 3. ठीक है? चैप्टर थ्री कौन सा था हमारा? Fractional Numbers, जिसमें न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर के बारे में, लाइक फ्रैक्शन के बारे में हमने सब पढ़ा है। उसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं, ठीक है, वो करते हैं। First one is one seventh of a whole part can be written as one seventh. One seventh कैसे लिखोगे? One by seventh. One fifth of eighty is, क्या बोला उसने? वन फिफ्थ ऑफ एट्टी। तो कि देखो one fifth of eighty, one by five of का मतलब मल्टीप्लाई एट्टी। कट कर लो, फाइव सेम टेबल पर कट होना चाहिए। फाइव के टेबल पे फाइव कहाँ कट हो रहा है? वन ज़ा पे। फाइव के टेबल पे एट्टी कैसे कट होगा? फाइव वन ज़ा फाइव, तो फाइव के टेबल में एट तो आता नहीं और टेन ज़्यादा हो जाएगा। फाइव वन ज़ा फाइव, एट में से फाइव माइनस करोगे तो थ्री बचे ना। यहाँ पे छोटा सा थ्री लगा लो ताकि आपको पता लगे थ्री बचे हैं, तो थर्टी बन गया। फाइव के टेबल में थर्टी आता है, यस। कौन से नंबर पर? सिक्स नंबर पर। फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। तो यहाँ डिनोमिनेटर में तो वन बचा, न्यूमिनेटर में क्या बचा? सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन, तो सिक्सटीन आंसर। ठीक है। The fraction with denominator five is, वो पूछ रहे हैं वो फ्रैक्शन बताओ जिसका डिनोमिनेटर फाइव है। The fraction with denominator five, ये वाली fraction. Question number fourth is write three fraction of each of the following. हमें थ्री फ्रैक्शंस लिखनी है इनकी। कैसे लिखेंगे? जैसे वन बाय फोर है, टू बाय टू, देखो वन बाय फोर को वन बाय फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम ही आंसर आएगा। अगर मैं वन बाय फोर को वन बाय वन से, क्योंकि न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को सेम से मल्टीप्लाई करनी होती है, वन बाय वन वन ज़ा वन, फोर वन ज़ा four, no. One by four को टू टू से, वन बाय फोर को थ्री थ्री से, वन बाय फोर को फोर फोर से, टू वन ज़ार टू, फोर टू ज़ार एट, थ्री वन ज़ार थ्री, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, फोर वन ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। हमें क्या करना है? थ्री बताने हैं, थ्री फ्रैक्शंस बतानी है ना। तो हम क्या करेंगे, वन वन से तो मल्टीप्लाई करने का कोई बेनिफिट नहीं है, मैंने आपको दिखा दिया सेम ही आ जाएगा। थ्री नेक्स्ट बताने हैं तो टू टू से, थ्री थ्री से, फोर फोर से मल्टीप्लाई कर दो। टू वन ज़ा टू, फोर टू ज़ा एट, थ्री वन ज़ा थ्री, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर वन ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। ओके, इस तरह से आपको बाकी सभी पार्ट्स भी इसके करने हैं। Now question number five is, हमें यहाँ ऐड और सब्ट्रैक्ट करना, और ये लाइक फ्रैक्शन है, ये मैंने आपको थ्री पॉइंट इलेवन और ट्वेल्व में कराए हैं। ठीक है, मैं आपको दोनों एक प्लस वाला और एक माइनस वाला पार्ट करके दिखाती हूँ।
करते हैं प्लस और माइनस वाला एक एक पार्ट। प्लस में सेवन बाय इलेवन, ठीक है। डिनोमिनेटर सेम है तो क्या बन गई, लाइक फ्रैक्शन। जब लाइक फ्रैक्शन हो तो सेम डिनोमिनेटर और सम ऑफ न्यूमरेटर। सेवन में थ्री प्लस करो, seven plus three ten, ten plus two twelve, twelve by eleven, ठीक है। सब्ट्रैक्शन केस में क्या होगा, जब डिनोमिनेटर सेम हो, same denominator subtraction of numerator. यहाँ पे एडिशन था, यहाँ सब्ट्रैक्शन है। फोर्टीन में से इलेवन माइनस करो, इलेवन का twelve, thirteen, fourteen, three, three by seventeen. सारे क्वेश्चन आपको ऐसे ही करने हैं, सारे लाइक फ्रैक्शन में, ठीक है। Now question number six is write the three equivalent. Equivalent fraction में सेम एज इट इज करना है, जैसे आपको टू बाय थ्री गिवन है, टू बाय थ्री गिवन है ना, इक्विवेलेंट देखो वन से मल्टीप्लाई करने का कोई फायदा नहीं, अगर मैं टू बाय थ्री को वन वन से मल्टीप्लाई करूँगी तो टू बाय थ्री आएगा। हमें इक्विवेलेंट बताने हैं। टू बाय थ्री को टू बाय टू से मल्टीप्लाई कर दो, टू बाय थ्री को थ्री बाय थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, टू बाय थ्री को फोर बाय फोर से मल्टीप्लाई कर दो। टू टू ज़ा फोर, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, टू फोर ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। इक्विवेलेंट में देखो टू बाय थ्री है ना, अगर मैं इसको कट करती हूँ टू के टेबल में, ये फोर बाय सिक्स को मैं आपको कट कर कर दिखाती हूँ। टू के टेबल में फोर कहाँ आता है, टू के टेबल में फोर आता है टू नंबर पर, और टू के टेबल में सिक्स कौन से नंबर पर आता है, थ्री नंबर पर। नंबर लिखने होते हैं हमें यहाँ पे, और सेम टेबल पर ये कट होने चाहिए। टू बाय थ्री आ गया ना। सिक्स बाय नाइन को मैं ऐसे कट कर कर दिखाऊँ आपको, टू के टेबल में सिक्स, थ्री नंबर, टू के टेबल में नाइन तो आता नहीं, तो ये कट नहीं सकते, ठीक है। तो थ्री के टेबल से ट्राई करते हैं। थ्री के टेबल में देखिए क्या होगा, थ्री के टेबल में थ्री टू ज़ा, थ्री के टेबल में सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, क्या आया टू बाई थ्री। तो इस तरह से आपको ये करना है, ठीक है। अब हम करेंगे mental maths. T for true and F for false. Two by three को टू थर्ड लिखते हैं, yes true. The value of nine by eleven will remain same if the position of the nine and eleven is changed. जब हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की पोजीशन चेंज कर देंगे तो क्या वैल्यू सेम रहेगी? नो। तो क्या आएगा, फॉल्स। इनको आपको प्लस करके दिखाना है, seven as it is, two plus four six, six by seven answer आना चाहिए, yes true.
Five by seven has a numerator seven, five by seven में न्यूमरेटर सेवन है कोई? नो, इट्स फॉल्स, ठीक है। इफ न्यूमरेटर इज फोर, उसने बोला न्यूमरेटर फोर और डिनोमिनेटर सेवन, तो फ्रैक्शन क्या बनेगी? Four by seven. In one by four, two by four, bigger fraction is, जब हमें बेस मतलब डिनोमिनेटर बिल्कुल सेम दे रखा हो तो हम न्यूमरेटर को कंपेयर करते हैं। किसको कंपेयर करते हैं? न्यूमरेटर को। तो कौन सा बिगर है? टू, तो two by four is greater. Same denominator है, न्यूमरेटर को सब्ट्रैक्ट कर दो, एट में से थ्री माइनस करोगे five, five by eleven. Same denominator है, प्लस कर दो, seven plus two, nine by thirteen. ये मेंटल मैथ्स और टेस्ट योर नॉलेज जितने आपने क्वेश्चंस करे हैं उसी बेस पर हैं जितने आपने चैप्टर्स में किए हैं। ये आपके जो कुछ पार्ट्स हैं ऐसे वाले ये आपको फेयर नोटबुक में करने हैं। आपको कहीं भी कोई भी डाउट रहता है then ask me. Thank you, have a nice day.